मराधावाड की महान धर्ति से हुजूर सहब को गुरु गुविन सीजी को प्रणाम करता हूँ मैं रेणु का माता और दत्त भगवान के चरणों में प्रणाम करता हूँ मैं बाबा साब आमबेड कर और नाना जी देश्मोक दोनों भारत रखना जैसे रास्पुरुषों को नमन करता हूँ साथियों कल देश में पहले चरण का मतदान संपन्द हुआ है मैं वोटिंग करने वाले सभी लोगों को और विशेश कर हमारे फर्स्ट टाइम वोटर्स को बहुत बहुत बधाई देता हूँ और उनका आभार भी व्यक्त करता हूँ मतदान के बाद अलग-अलग लोगों ने बूथ लेवल तक का जो एनालिसिस किया और जो जानकारिया मिल रही है उसे विश्वास पक्ता हो रहा है कि पहले चरण में एन्डिये के पक्ष में एक तरफा मतदान हुआ है लेकिन मैं देश वास्यों से आग्र करूंगा एन्डिये की जीत आप पक्की कर रहे हैं मैं सर जुका कर आपका आभार व्यक्त करता हूँ लेकिन जो लोग मतदान नहीं करे रहे हैं पहले चरण में लोग कंत्र की यह सबसे बड़ी ताकत होता है आप किसी को भी वोट दें लेकिन वोट जरूर दें हमें वोट में कभी भी उदासिंता नहीं करनी चाहिए और यह बात सही है गर्मी बहुत है दिकते भी है शादिया भी है कुछ इलाके हैं जहां किसान भी काम में हैं फिर भी जब हम देश के जवान की दरब देखते हैं कोई भी मौसम हो सीमा पर कितनी ठंड हो बरब गिरती हो कितना ही गर्मी हो वो डटा रहता है क्यों देश के लिए मैं मानता हूं मतदाता हूं के मन में भी ये भाव होना चाहिए कि मैं मतदान किसी पर उपकार नहीं करता हूं मैं मतदान करके मेरे देश का भविश्य पक्का करता हूं मेरे देश के भविश्य को सुनिस्चित करने लिए मतदान करता हूं और इसलिए एंडिये के भग्वे विजय की पहले चरण में साप साप आपका सहयोग के बावजूद भी लोग तंत्र के लिए मैं फिर आगर करूंगा कि भारी मद्दान हो रा चाहिए और मैं राजनीतिक छेत्र के सभी दल के कार करता हूँ कहूंगा भले आपको लगता हूँ आज कि भी अब चुनाव हारने वाले क्यों मेहनत करें उनको भी कहता हूँ लोग तंत्र के लिए मेहनत कीजिए अरे आज नहीं तो कल परसो परसो नहीं तो नर्सो अरे कभी तो मोका आएगा ऐसे निरास होगे क्या बैठ गए हो और इसलिए इसलिए जिनकी हार सुनिश्चिद है उनके काहर करताओं को भी मैं होसला बुलन करते हुए कहना चाहता हूँ क्या मद्दाताओं को जुरूर मद्दान करने के लिए प्रेरित कीजिए क्योंकि दुनिया के लोगों को डुनिया में voting percentage बहुत काम होता है वी तना सारा voting percentage होता है उसका विश्व पे प्रभाव होता है है भारत की लोकतंत्रगी ताकत का एक मजबुत उधार मनता है दुनिया को भी भारत को समझने के लिए अधिक्तम वोटिंग बहुत जरूरी होता है और आने वाले 25 साल तो विश्वम है भारत के महातमय के वर्ष है और इसलिए अधिक मद्दान हमारी लोकतांत्रिक ताकत का परिचे देता है साथियों वोटर भी देख रहे हैं कि कैसे इंडी एलाइंस के लोग अपने स्वार्थ में अपने प्रस्टाचार को बचाने के लिए एक साथ आए है और इसलिए खबरे यही है कि पहले चरण में वोटर से इंडी एलाइंस को पूरी तरह नकार दिया है क्योंकि मतदाता जब मतदान करने जाता है सोता है भई यह इंडी एलाइंस वालो आखिर देश किसके हाथ में सूपना है कोई तो चेहरा बताओ इतना बड़ा देश हम किसको सुपरुत करें उत्तो बताओ वो बता ही नहीं पा रहे हैं ये लोग दावे जो करें लेकिन सच्चा यही है कि चुनाव की गोशना से पहले से ही कॉंग्रेस के नेता अपनी हार मान चुके है और इसलिए कुछ नेता जो लगातार लोग सभा में जीत करके आते थे इस बार आपने देखा है वो लोग सभा का चुनाव छोड़ करके राज सपा के रास्ते से अंदर जाके बैठ गए हैं चुनाव लड़ने की हिम्मत नहीं रही है जी हाला कि यह है कि इंडिय अलाएच वालों को इस चुनाव में लड़ने के लिए उम्मीदवार तक नहीं मिल रहे हैं जादा तर सीटों पर इनके नेता प्रचाही नहीं करने जा रहे हैं और आप जानकर के हरान हो जाएंगे इस देश की करीब करीब 25 प्रतीशत सिटें ऐसी हैं 25 प्रतीशत जहां यह इंडिय अलाएच के लोग अंदर अंदर एक दुसरे के खिलाब चुनाव लड़ रहें अब वो किस प्रकार की बाते करते हैंगी कोई कल्पना कर सकता है चलो पर एकाद दो में गड़बड हो जाए वो तो समझ सकते हैं 25 परसंद सिटें ऐसी है इस देश के लोग सबागी जिसमें यह जो अपने आपका गड़बंदन का क्लेम करते हैं वो आपस में चुनाव लड़ रहे हैं आपस में एक दुसरे को जेल में डालने की बाते कर रहे हैं आपस में एक दुसरे पर आरोप लगा रहे हैं क्या ऐसे लोगों पर बरोसा कर सकते हैं क्या ऐसे लोगों पर बरोसा कर सकते हैं जो अंदर अंदर बरोसा नहीं कर सकते हैं उस पर आप बरोसा कर सकते हैं क्या देश बरोसा कर सकता है जो आज साथ होने के बाद भी 25-30 सीटों पर लड़ते हैं तो अगर उनको थोड़ी सीटे प्रार्लामेंट में मिल गई तो अंदर भी वो तुफान करेंगे और इसलिए इस दुनाव में इनको सबग सिखाना बहुत जरूरी है और देखिए कॉंग्रेस के जो साहजादे हैं उन्हें भी वाइनार में संकर दिख रहा है साहजादे और उनकी टोली 26 अपरिल को वाइनार में वोटिंग का इंतेजार कर रही है जैसे ही 26 को वाइनार में वोटिंग पुरा हो जाएगा ये साहजादे के लिए एक और सुरक्षीत सीख गोसित कर देंगे और कहीं और से फिर से लडाना पड़े का उनको क्योंकि उनके एलाइस के साथी भी एक दूसरे को गालिया दे रहे हैं कल आपने उनके साथी केरल के मुख्यमंत्री ने जो साहजादे को सुनाई है मैं भी कभी ऐसी भाषा नहीं बोलता हूँ ऐसी भाषा बोली है उनके साथी को यह हाल है उनका अब जैसे इनों ने अमेटी से भागना पड़ा अमेटी छोड़ा अब मान के चलिए वो वाइनार भी छोड़ेंगे आप कॉंग्रेस का यह परिवार आपको आस्तेरियों का आजादी के पहली बार सिती ऐसी बन रही है कि यह कॉंग्रेस का परिवार इस चुनाव में कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा खुद खुद कॉंग्रेस को वोट नहीं देगा यहहाल है इनका क्यार कि जहां वो रहते हैं वहां कॉंग्रेस का उमीधवारी नहीं है अब ये हैसी स्थिती कभी सोची है अपने कॉंग्रेस की कि जिस परिवार के ब्रों से कॉंग्रेस चलती है वो परिवार खुद कॉंग्रेस को वोट नहीं दे पाएगा साथियों आप देखियेगा चार जून के बाद इंडी गडबंदन आज जो 25 परसंट सीटों पर बिखरा है लड़ाई अंदर अंदर लड़ रहा है चार जून के बाद वो शत प्रतिशत एक दूसरे के कपड़े फाड़ने वाले हैं एक दूसरे के बाल नोचने वाले हैं । इसलीए ये इंडी अगाडी के लिए मुझे बताये कोई भी समध्दार नागरी इनके लिए वोट बरबाद करेगा क्या कभी भी वोट बरबात करेगा क्या और मैं तो मत्दाता हूं कहता हूं आये ची भरकर का अट tänker को बेर दिजिए पुरी प्रक्त से वोट दिजिये एंडियों को वोट करना है विक्सित भारत के लिए वोट करना है और इसलिए ही आज पुरा देश कह रहा है फिर एक बार पिर एक बार पिर एक बार साथियों कॉंग्रेस गरीप दलीत वंचीत मद्दोर इसान के विकास के सामने हमेशा दिवार बनके खड़ी है आज भी इंडिये सरकार गरीप के लिए कोई काम करती है तो कॉंग्रेस उसका मजाग उड़ाती है आज जादी के छे दस्व को बात पहली बार हमने करोणों गरीप महिलाओं को सवचाले देने का भियान शुरू किया तब कॉंग्रेस और इंडिया गाड़ी वाले लोग उसका मजाग उड़ाते से मैंने पचास करोड से जादा गरीबों के पहली बार बैंक खाते खुलवाए तब ये लोग कहते थे कि गरीब बैंक खाते को क्या करेगा हम देश में डीजिटल इंडिया और यूपी आई जैसी टेक्नलोजी लेकर आये तब कॉंग्रेस सरकार के एक बड़े मंत्री रही व्यक्ति कहते थे कि डीजिटल लेंडेन अनपड गरीबों के बहस की बात नहीं है जिस कॉंग्रेस पार्टी के सोच ही ऐसी हो जिसको देश की जनता पर भरोसा ही नहों उससे आप देश के विकास की उमीद कभी कर सकते हैं क्या उन पर भरोसा कर सकते हैं क्या ये लोग महराष्ट और मराषा वाड़ा की समस्यों का कभी भी समाधान कर सकते हैं क्या आपकी समस्यों का समाधान कर सकते हैं क्या जाथियों कॉंग्रेस ने दस्वकों तक महराष्ट और खासकर विदर्प और मराठवार के विकास का दम गोंटने वाला का काम किया है इस छेत्र में सूखे की स्थिटी पानी का संकाट एक दिन में प्यादा नहीं हुआ है कॉंग्रेस के रवये के कारान यहां किसान गरीब होते गए जहां उद्जोगों से जुड़ी संभावना इस सुक्ती चली गई मराढवार के लौखों युवाओं को बलाएन करना पड़ा आपको इस स्थिती से निकान ले के लिए एंडिये सरकार प्रतिबद्ध है यहां एकनाचिंदे जी देवेंद्र फणवज जी और अजीत पवार जी मिलकर किसानों के हीत में काम कर रहे हैं और अब तो इस छेत्र में और कुछी की बात है असोग जी भी हमारे साथ आ गए है और मुझे आद है मैं जब राजनिती में भी नहीं था और कभी मुझे लगता भी नहीं था मैं राजनिती में जाऊंगा उस समय पुटपर्टी में साई बाबा ने मुझे उनके पिदाजी से परिचे करवाया दाई बाबा का मुझे पर बहुत प्रयाम रहता था और मुझे पिताजी के साथ लंबे वहां समय था तो काफी देर बैर था इतने उच्छ पदों पर रहने के बावजूद भी राजनिती की जीवन में इतना लंबा सफल केरियर रहने के बाद मैंने उनकी जो नम्रता मैं तो बहुत छोटी आयू का था सामान्य मेरे राजनिती ते कोई लेना देना नहीं था लेकिन जिस प्रकार से प्यार से उनसे बाते करने का सवभा कि मुझे मिला वो मैं कभी भी भोलने ही सकता हूं मैं हमेशा उनके व्यवार में से आज भी कुछन कुछ सिखने की कोशिश करत साथ है और उनका पुरा परिवार आज हमारे साथ है हम दनांदेर के 80% से ज्यादा घरों में नल से जल आने लगा है सीन्चाई की समस्या के समाधान के लिए अपर पैन गंगा प्रोजेक्ट पर काम चल रहा है यहां के किसानों को इसका बड़ा लाब मिलेगा हमारी सरकार ने पसल भी मायोजरा के तहट किसानों को प्रीमियम से पाँज गुना जादा क्लेम दिलवाया है किसान सम्मान निजी के तहट अकेले नांदेड के किसानों को ही तेरा सो करोट रुपिय से जादा मिले हैं इस ठेत्र में तो जवार बाजरा बहुत होता है हमारी सरकार ने इस मोटे अनाज को पुरे देश में पहचान दी है उसके लिए पहचान दिये स्री अन्न जाए जवार हो बाजरा हो वो स्री अन्न के साथ पहचान ही जाए और जब से ये काम चुरू किया है दुनिया भर में लोगों का ध्यान हमारे स्री अन्न पर गया है सूपर फूर के रुपे गया है और नुट्रेशन की दुसरी से बहुत बड़ा ताकतवर संदेश गया है और इसका भी बड़ा लाब नांदेड के किसानों को मिलना तय है साथियों कॉंग्रेश के दिये हर जख्म का इलाज करना ये मोधी की गारंटी है इस खेत्र को शक्ती पीट एक्सप्रेस वे और सम्रुद्धी महामार्ग जैसे वर्ल्ड क्लास रोड्स मिली है लातूर की रेल कोच फैक्टरी का लोकारपन करने का सहुपा कि मुझे ही मिला था उडान योजना के तहट नान लेड एरपोर्ड को भी फिरशे शुरू कर दिया गया है पीएम आवास योजना के तहट यहां जारों गरीबों को पक्के घर भी मिले है आईश्मान योजना के जरिये तीन लाग से ज़्यादा लोगों को मुप्त इलाग की सुविदा मिली है लेकिन इन दस वर्सों में जो काम हुआ है वो तो अभी ट्रेलर है अभी तो हमारा बहुत समय कॉंग्रेस को एक गड़ों को बरने में गया है अगले पांच वर्सों में हमें मराठाबार और महाराष्ट को बहुत आगे ले कर जाना है साथियो नांदेड की ये धर्ती सीख गुरुओं के चरणों से पवित्र हुई खाल्सा पंत की गुरु परंपरा और गुरु गोविन सीची के सीख हमेशना हमारी सरकार के लिए प्रेणना रही है बीते दस वर्सों में हमने सरबद्दा भला कि रास्ते को मानकर लोग कल्यान के लिए काम किया है हमारी सरकार को गुरु नानक देवजी का पांसो प्रकास वा प्रकास पर्म मनाने का गुरु तेग महदूर जी का चार सो वा प्रकास पर्म मनाने का गुरु गोविन सीजी जिगा तीन सो पटास वा प्रकास पर्वा मनाने का सौभागे मिला करतारपूर कोरिडोर का काम पूरा होने के बाद लाखोस रधालूं को वहां के दर्शन में मदद मिल रही है लंगर को टैक्सी करने का नेने हो या हर मंदिर साहब के लिए एपसी आरे की अनुमती हो हुजुर साहब और हेमकुन साहब के दर्बार तक बहतर इंट्रासेक्टर का इंतजाम करना हो NDA सरकार ने सिख परंपरा से जुड़े हर तिल्ट के विकास के लिए पूरी शक्ती और पूरी भक्ती से काम किया है यह हमारी ही सरकार है जो अफगानिस्तान से वहां जब संकठ आया देर्दोश्त लोगों के हत्याएं होने लगी हमारे धर्बस्तानों पर हमले होने लगे तब आफगानिस्तान से गुरू-γ Assistant साहब के पवित्र स्वरुवपों को पूरी सुरक्षा और मान मर्यादा के साथ हम अफगानिस्तान से भारत ले आए कि यह हमारी ही सरकार है जो बटवारे के पीडितों के लिए सी ए ए लेकर आई सी ए ए ना होता तो हमारे सीख भाई भाई बहनों का क्या हुआ होता जो अफगानिस्तान से आये हैं उनका क्या गुनाव है लेकिन कॉंग्रेस इसका भी विरोद कर रही है ऐसा लगता है चौर ऐसी का बदला कॉंग्रेस सीखों से अब तक ले रही है जातियों हमारी सरकार जो कहती है वो करके दिखाती है मोदी की गारंटी यानी गारंटी पूरे होने की गारंटी मोदी ने गारंटी दी थी कश्मीर को आर्टिकल 370 से मुक्ति मिलेगी आर्टिकल 370 आज इतिहास बन चुका है मोदी ने गारंटी दी थी तीन तलाक खत्म होगा आज मुसलिम बहनों को तीन तलाक से मुक्ति मिल चुकी है मोदी ने गारंटी दी देश की अर्थे ववस्ता को गड़े से निकालेंगे आज भारत दुनिया की पांच भी सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता है अब मोदी की गारंटी है भारत दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थे ववस्ता बड़ेगा और आप सब देख रहें आज अयोध्या में राम लला का भव्य मंदिर बन करता याद लेकिन ये इंडिया गाड़ी वाले क्या कर रहे हैं लेकिन ये इंडिया गाड़ी वाले क्या कर रहे हैं ये लोग सनातन को गाली दे रहे हैं ये लोग राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा का बैज़कार करने को सही ठहरा रहे हैं ये लोग राम मंदिर में पूजा अर्चना को पाखंड बताकर हमारी आस्था का अपमान कर रहे हैं क्या ये माप करने योग है क्या ऐसे लोगों को माप किया जा सकता है क्या सात्यों मराठावार के वाले की इलाका नहीं ये हमारे भारत का सुरक्षा कवच्छा है मुगल आए अंग्रेज आए लेकिन मराठा शावर्य ने ये सिद्ध किया कि भारत हमेशा रहने वाला है आज एक बार फिर विक्षिद महाराष्ट्र और विक्षिद मराठा वा भारत के लिए विक्षिद मराठा वार के लिए हमें सबसे आगे खड़ा होना दिखता है आने वाली 26 एप्रिल को आपको मराठा वारा के विकास के लिए नांदेर लोग सभा से प्रताफ राव पाटिल और हिंगोली लोग सभा से बाबुराव कोहली कर इनको रेकॉर्ड वोटों से जिता कर मुझे मजबूती करनी है ये दोनों उमिद्वार आपके साउसद बनकर साउसद में मोधी को ताकत देंगे और इसके लिए आपको कुछ काम करना है करेंगे आपको कुछ काम करना है करेंगे एक आपके बूत में मतदान के पुराने सारे रेकॉर्ड तूटने चाहिए ज्यादा से ज्यादा मतदान करना है करेंगे बूत में ज्यादा से ज्यादा मतदान पका करेंगे दूसरा हमें पोलिंग बूत जीतना है पोलिंग बूत जीतेंगे पोलिंग बूत जीतेंगे हर पोलिंग बूत जीतेंगे सभी मत्ताताओं से मेरा आगर है हर पोलिंग बुद्ध जीतना है अच्छा मेरा एक और काम करना है करेंगे करेंगे देखें महाराष्ट के गर-गर जाना और हर परिवार में जाकर के मोदी का प्रणाम पहुचाना मेरे प्रणाम पहुचाएंगे हर गर में पहुचाएंगे बोलिये भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद झालबे प्रणाद नागता calidad प्रणाफे करेंगे झाल प्रणाम वीज डिजाइनर शोरूम में शाधिविया और ईद और दिगर तहवारों के लिए नतने डिजाइन के कराची सूट, पॉपलॉन, डाइडल सूट, लांच ऑफ फॉग, गाउन, गरारा सूट, शट शलवार, दूलन के सूट के लावा दिगर फंशन के लिए बहतरीन डिजाइन के सूट मुनासिफ खीमतों में दस्तियाब है वरकत कॉंपलेंस रोर, बाव पिडूल पम के खरीब कुईन्स, डिजाइनर सूट, एंड इंपोरियम नानदे